सदा भवानी दाहिने सनमुक राए गडेश और पांच दियो मिल रच्छा करए ब्रम्मा भिशनु महेश तो संकर कैलासी कासी उत्रा खंड बस आई है और बैट गुफा में दोरी को जब आमर कथा सुनाई है तो अमरी दमारी सुनी उमाने नेत्रों में निंद्रा भर आई वही कथा फिर एक तोते के बच्चे ने जब सुन पाई तो दिया हुकारा सिव जी को सिव कहां अर्थ करी समझाई सुनाई और सुनता था वही सोतीध की गवरामाई पर ब्रम्मा का खेल हुआ है इसे तोते की बड़ी रती सिव कहां कथा हो सुनो पारवती तो हुई कथा समपूर ये सिव ने पारवती को बुलवाया उठी किर जाका है सिव से मैंने कुछ नहीं सुन पाया फिर सिव जी ने दिया हुकारा किसने तुझको सुनाया और तीसरा यहां पे कौन बिद करके आया तो चड़ा क्रोध सिव संकर को कर से तिर सूल को उठाया उसी भक्त उस तोते का बच्चा उसके दाया दवडे सिव से के पीछे वो निकल गया सुमत ये मती सिव कहें कथा सुन पारिवत्ती तो तीन लोग में उड़ा वो तोता मिला कहीं न ठेकाना उड़ते उड़ते बहुत साय अपने मन में घबडाना तो पर्तिबरता थी खड़ी करे असनान उसी को पहिंचाना और दवड के तोता जाय उसी के मुख में सामाना तो वहां किसी का जोर चले ने क्यों कर उसका आई पीना वही हुए सुक दियो ब्यासे से पुत्र बड़े भए यतीस अतीसिव कहें कथा सुन पारिवती तो अमर कथा का बड़ा मात्तम जो कोई सुनने जावे और सरवन किये से हुए अमर नाही मरने पावे तो चार बीट सा सतरा ठरा पुरा रिस्ट में आवे अमर कथा को आप सुक दियो सदा सुक से गावे वे पंड़े जो बड़े जाता हैं अमर कथा को सुनाओं और दूसरे और दूसरे के बोल नाही मेरे मन में भावे जिसे दिन सिव ने कही कता थी कवन बारती थे कवन हती सिव कहाई कताओं सुनाओं पारबती शिल्का है कताओं सुनों पारबती ले सुना दिया